असलाम अलेकुम रहमेतुल्ला वबराकातुव अले दिन स्टोर में खुशामदीद एक साल पहले हमने छे सोलर पैनल लगाये थे मैक्स पावर के 165 वार पैनल आज खल मैक्स पावर के यह नहीं आरहा लेकिन तब यह काफी अच्छा पैनल समझ के हमने लगाया था आज हमने यह चेक करना है कि वह 6-6 पैनल जो हमें क्या आउटपुट दे रहे हैं उनकी क्या सूर्थेहाल है क्या कंडिशन है कितने उनकी आउटपुट है और कितनी उनको देनी चाहिए थी खेर वह वारंटी में थे पांच साल की तो चलें आज देखते हैं चोटी सी वीडियो में क्या परफॉर्मस दे रहे हैं में जब 1.500 आपका पैनल खरिदा तो उसमें तीम चीलों का ख्याव लगना है, पैनल खरिद आ हमने कैसे जज़ करना हैं यह अच्छा है या हलका है यह आके 6 पैनल मैक्स पावर के यह सारे के सारे हम ने 6 पैरलल में लगा हुग हैं मतलब कि सब के प्लस कठे की होगी है और सब के माइनस हमने एक जगा पे कठे की होगी है यह पैनल को मैं थोटा पीछे से करीब से दिखा हूँ तो इसके अंदर जो चोटे साइज का जंक्शन बॉक्स लगा हुए अच्छी क्वालिटी का पैनल डिस्क्रिप्शन आपको नजर आ रही है हमने देखें बाकी बात आहिए पाद में लगा दिया जो पैनल की बाहर नीचे जा रही है तो में इस बीस वड्र मिल रहे जो में एक सब 50वर्ट की अच्च्छे आहिए अभी अर आश्यार में मिल दे रहे हैं तो यह फैसाओ अंपेर अच्छी पर्फॉर्स है जो के है अच्छा हम पेर ऊपर से तो आ गए आगे हम पेर जो हमारे यूज करना काम कंट्रोलर का होता है आपको मैं पैनल करीब से दर दिखाऊं तो पैनल जो है इसके अबर अभी भी डस्ट मजूद है डस्ट के बावजूद हमें अच्छी परफॉर्मस मिली है उनकी इस तरह से परफॉर्मस नहीं होती और यह दूब भी खायर अच्छी थी इस टाइम पर परफॉर्मस जहरे थे अच्छा आपको इसमें चोड़ी सी आपको एक चीज यह बताऊंगा कि आपने जो डेट्स वाट का पैनल लेना है तो उसमें आपने क्या चीज देखनी है सबसे पहले तो आपने उसके वाट पर गोर नहीं करना कितने वाट लिखे हो जाना है जैसे सेल जर्मनी पहले कभी आता था आज थोड़ा कम हो गया इस तरह से जो नाम होंगे उनको आपने बाइना ही करना आपने पैनल खरीदना है दूसरी चीज इसमें ये हो गई आपने यह देखना है कि दो तारे निकली होती है जिससे आमने कोनेक्शन करना होता है उनको वह तारे कॉपर में होनी चाहिए जो अकसर तारे जो मिलते हैं वह चाइना को पर में या सिल्वर में होती है जो बड़ी मुश्कल से एक साल या सब्सक्राइब दो साल चलती है उसके बाद वह फंदर से डिस्टोाइब खतम हो जाता है और वह हमारी जो क्वालिटी आउट पूड़ के वो डाउन हो जाती है आपने वह जो बेंगे वह जो पैनल लेना है यह चार करना है कि उसकी तार कोपर में है या या नहीं आई तो थोड़ा scratch करके उपर से देख लेना है कि अंदर क्या चीज है एक चीज होगे दूसरी है कि उसका junction box होता है पैनल के पिछे चोड़ा सा box होता है वह box आपने देखना है वह अच्छी quality का होना चाहिए उसमें जो डायोड लगे होते हैं उनके पीछे आपने नहीं जाना और box हो अच्छा हो तीसरी बात आपने यह देखनी है कि उसकी कोई ना कोई warranty हो और वह किसी कंपनी का पैनल होना चाहिए तो बस यह दो तिन चीज है और आपने उसकी finishing quality देखनी है कि आपको जब solar panel को पहली नजर में देखते हो तो सारे पैनल बिल्कुल आपको साफ नजर करना चाहिए उसमें कुछ चीज तूटी ना हो मतलब कुछ cell damage ना हो कई निशान ना हो कुछ reflections ना हो उसमें और मतलब बिल्कुल आपको लगे कि बिल्कुल fresh panel है पैनल वो आपने खरीदना तो यह थोगी थोड़ी सी डिटेल पैनल के बारे में मैक्सपावर का पैनल ही है कि आज कल नहीं आ रहा तो हमारी company से request यह होगी कि आप यह पैनल बेज़ें पैनल अच्छा है आपका तो काफी कुस्मरी इसकी डिमांड कर रहे है ले सर वीडियो देखने का बहुत शुक्र है चोटी सी वीडियो थी इंशाला आपको दुबारा मिलेंगे किसी और वीडियो क कमेंट में आप हमें अपनी राय देते रहा करें ताके हमें पता चले गए वीडियो कैसी है और या आपको किसी चीज की जरूरत है या कुछ इंफरमेशन आपको चाहिए तो आप हमार से पूछ सकते हैं और सर नंबर भी मारा मजूद होता है आप कॉल करके तो वहां से भी नंफरमेशन मार से ले सकते हैं ओके सर बहुत शुक्रिया अल्ला हाफीज